अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्लोज है प्लेटफॉर्म से आज हम Lithosphere को डिस्कस करने लगे हैं। देखिए, Lithosphere का अगर मैं आपको बताऊं, जो आपकी अर्थ है उसे तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। सबसे ऊपर जो एरिया है उसे crust कहते हैं, उससे जो नीचे एरिया है उसे Mantle कहते हैं, और जो बिल्कुल नीचे एरिया है उसे Core कहते हैं। अब जहां हम बैठे हैं यहाँ से 100 किलोमीटर नीचे तक का जो स्फेयर है उसे हम Lithosphere कह देंगे। अब इस Lithosphere में कुछ हिस्सा crust का आएगा और कुछ हिस्सा Mantle का आएगा। इसके अलावा टेक्टोनिक्स प्लेट्स क्या होते हैं, Rocks की क्या प्रॉपर्टीज हैं और Minerals की क्या प्रॉपर्टीज हैं और किसे कहते हैं, ये सारी चीज़ें आज हमारे डिस्कशन का हिस्सा होंगी। मैं हूं Sir Mushahid Haider, आए स्टार्ट करते हैं। Lithosphere. It refers to rigid part of the earth consisting of crust and upper mantle called as lithosphere. It contains earth minerals and soil. जैसे मैंने आपको कहा था, Lithosphere में crust का कुछ हिस्सा और उसके नीचे जो Mantle है उसका कुछ हिस्सा आता है। लेकिन बेहतर तरीके से Lithosphere को समझने के लिए हमें अर्थ की स्ट्रक्चर मालूम होनी चाहिए। Structure of the earth. Earth structure can be divided into three parts: crust, mantle और थर्ड है Core. अब इनमें क्या फर्क है? The difference between three layer exist due to difference in their chemical composition. ये जिस तरह से मिलके बना हुआ है ना, उनमें डिफरेंस है। crust क्या है? It is outermost layer of the earth structure. Earth की सबसे ऊपर स्ट्रक्चर जिसमें हम हैं। It is bounded by atmosphere above. Crust के साथ हवा अटैच हो रही है ना, तो ये Atmosphere इसके साथ अटैच हो गया। और सेकंड एस्थेनोस्फीयर बिलो, और इसका जो लोअर पार्ट है वो एस्थेनोस्फीयर से मिला होता है। अब एस्थेनोस्फीयर क्या है? What is asthenosphere? It is solid part of upper mantle. अब जो पहले crust है, crust के नीचे Mantle है। जो Mantle है वो तकरीबन 2900 किलोमीटर तक वर्टिकली एक्सटेंडेड है, लेकिन उसका जो अपर पार्ट है उसे एस्थेनोस्फीयर कहते हैं। Outermost layer is affected by solar radiation, weathering and erosions. जो आपकी सबसे पहले सरफेस आउटस्फीयर है, यही आप सूरज के रेडिएशन यहीं पड़ेंगे, बारिशें यहीं होंगी, वेदर वेरिएशन यहीं होंगी, नीचे तो कुछ नहीं हो रहा। जब हम स्ट्रक्चर ऑफ the earth को डिस्कस कर रहे होते हैं, सबसे पहले crust आते हैं, उसके बाद Mantle आ जाती है। अब Mantle को डिस्कस करते हैं। Mantle lies below crust, crust के नीचे है, and extend 29 kilometre below crust, और 29 किलोमीटर बिलो है। It contains 82% volume of the earth. आप आइडिया कर सकते हैं जितना अर्थ का वॉल्यूम है ना, ये उसका 82% कवर करती है, मतलब इतनी ही है लेंथ में, और इसके जो स्टोन्स है इतने हैवी हैं। क्लासिफिकेशन इसको थ्री तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं Mantle को। सबसे पहले Lithosphere है इसमें, फिर है एस्थेनोस्फीयर, फिर है मेसोस्फीयर। Lithosphere 100 किलोमीटर डीप है, एस्थेनोस्फीयर 700 किलोमीटर डीप है और जो मेसोस्फीयर है वो 229 किलोमीटर डीप है। जो थर्ड पार्ट है वो Core है। ये अर्थ का सबसे अंदर वाला पार्ट होता है, यहाँ सबसे ज्यादा टेम्परेचर हाई होता है। इसका कुछ पास में जो Rocks हैं मेल्टेड होते हैं। Earth core is very hot, very dense, center of the our planet. Earth center होता है अर्थ के और ये वेरी हॉट वेरी Core है। It is extended from mantle base to the earth center. ये देखें, पहले crust थी, फिर Mantle थे, फिर Core थी। Core ओरिजिन से स्टार्ट होगा, जहां तक Mantle नहीं आती वहां तक एक्सटेंडेड है। It constitutes about 70% of the total earth volume, 70% total earth volume होता है। आउटर Core, अब जो Core है उसे दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक सेंटर Core है और एक Core से जो ऊपर का हिस्सा है उसे आउटर Core कह रहे हैं। Outer core is 151 kilometre deep, having liquid temperature at about 3000। जो आपका आउटर Core है ना, यहाँ जितने भी Rocks हैं वो पिघली हुई होती हैं, मेल्टेड होते हैं। टेम्परेचर इसका 300 सी होता है, उसकी लोकेशन 5100 किलोमीटर है। इसके नीचे आ जाते हैं inner core. Inner core is 6300 kilometre deep, having temperature about 5100 63 kilometre पर इसका जो टेम्परेचर 5100 हो जाता है। लेकिन मजे की बात यह है 3000 पे ये मेल्टेड है, 5100 पर ये मेल्टेड नहीं है। क्यों? कि जो इनर Core है उस पर टेम्परेचर, उस पर प्रेशर इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो मेल्ट ही नहीं हो सकती। आप देखें, अगर आप किसी चीज़ पर प्रेशर बढ़ा दें तो वो चीज़ मेल्ट नहीं होती। अब नेक्स्ट plate tectonics पे आ जाते हैं। ये क्या है? Plate tectonics is theory supported presented by Alfred Wegener. देखिए, ये एक ऐसी थ्योरी है जिसमें आप सुनते हैं कि ज़मीन की प्लेटें हैं, प्लेटें आपस में मूव कर रही हैं, कभी वो टकरा जाती हैं, कभी दूर हो जाती हैं। कुछ मुल्क कंट्रीज पहले कॉन्टिनेंट आपस में साथ साथ थे, वो उन प्लेटें उनके साथ साथ थी, अब वो प्लेटें इतनी दूर हो चुकी हैं कि वो कॉन्टिनेंट बहुत दूर हो गए हैं। और आप सुनते हैं कि जो वोल्केनोज आते हैं, ज़मीन से लावे निकलते हैं, अर्थक्वेक्स आते हैं, वो इन प्लेट्स की वजह से होते हैं। जब भी दो प्लेटें आपस में टकरा रही होती हैं, अगर प्लेटें एक दूसरे को ऐसे पुश करती हैं, रब करती हैं, जिसकी वजह से अगर प्लेट दो प्लेटें टकराई हैं, इसने इसे पुश किया, अगर ये प्लेट यहाँ से कमज़ोर है, यहाँ ब्रेक डाउन हो जाएगा। जैसे यहाँ ब्रेक डाउन होगा, नीचे आपने क्या पढ़ा, मेल्टन लावा है, वो बाहर से निकल आते हैं। और कभी अर्थक्वेक प्रोड्यूस हो रहा होता है, कभी लावा निकल रहा होता है। जब प्लेट दरमियान से अचानक पुश करने से टूटती है तो वो प्लेट आपस में दोबारा टूटी हुई दोबारा जब मिलने की कोशिश करते हैं, पूरा सिस्टम हिल जाता है, जिसे हम अर्थक्वेक की बात करते हैं। ये plate tectonics की स्टोरी है। आइए स्टार्ट करते हैं। The earth crust and upper part of mantle, जो फर्स्ट लेयर है, is broken down into large pieces called tectonic plates. ये जो अपर पार्ट है ना, सिर्फ इसी में plate tectonics है, नीचे नहीं है।
These are constantly moving at a few centimeter each year. ये हर साल कुछ ना कुछ सेंटीमीटर मूव कर जाते हैं। कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट क्या है? Over millions of years the movement allows whole continent to shift thousand of kilometer apart, process known as the continental drift. हर साल कुछ सेंटीमीटर तो ये मूव कर जाती है, लेकिन कई सालों बाद हम देखते हैं कि कॉन्टिनेंटल का कॉन्टिनेंट पहले करीब था, अब दूर हो चुका है। फंक्शनिंग मैकेनिज्म समझ लेते हैं कि ये प्लेट क्यों मूव कर रही है, क्या फंक्शन है इसका। Plate moves due to convective current in the earth mantle. Earth जो Mantle है उसके अंदर कन्वेक्टिव करंट्स होते हैं जिसकी वजह से ये मूव करती है। Second, decaying of radioactive elements moves the plate. अब प्लेट्स के नीचे आपको पता है Rocks हैं, Rocks के अंदर Minerals हैं, Minerals में रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं। रेडियो एक्टिव जब ब्रेक डाउन होता है उसमें इतनी एनर्जी होती है कि वो इन्हें मूव कराते हैं। प्लेट मीटिंग, जब प्लेट मीट करते हैं तो आपस में क्या होता है? Where plate meets, both plates push against each other or right under or over, resulting earthquake and earthquake. प्लेटें एक दूसरे को पुश कर सकती हैं, ये नीचे राइट कर सकती हैं या ऊपर मूव कर सकती हैं। फोर्थ है mountains are produced by weak crust surface after striking with other plates. दो प्लेट्स आपस में टकराए, एक प्लेट वीक है वो टूट गई, नीचे से लावा निकला, मेल्टन लावा था वो बाहर आया और उसने पहाड़ बना दिया। फिफ्थ है difficult prediction. It is difficult to predict exactly when earthquake might happen, how bad it will be. हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। This theory was accepted after 15 years in 1965। पेश हुई उसके 50 साल बाद लोगों ने इसे एक्सेप्ट किया। क्यों एक्सेप्ट किया? इसके कुछ एविडेंस हमें समझ आ गए कि हाँ वाकई जो plate tectonics है ये एप्लीकेबल है और दुनिया में हो रही है। वो एविडेंस क्या थे? Evidence for plate tectonics. अब वाकई प्लेट्स हैं, मूव कर रही हैं, इसका सबूत कैसे मिला? देखिए अर्थक्वेक और वोल्केनोज हैं, इन्हें किसी दूसरी बिना पर एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। जब भी हमने अर्थक्वेक और वोल्केनो को समझना है हमें plate tectonics की ही समझ आती है, इसके अलावा हमें और कोई रीजन जस्टिफाई नहीं होती। देखें दो प्लेट्स आपस में टकराए, अगर वो टूट गए तो अर्थक्वेक आ गया, अगर वो टूट गए तो वहां से लावा आ गया। इस वजह से यकीन है हाँ वाकई अर्थ प्लेट्स हैं। First evidence है earthquake and volcanoes. Plate tectonics explain why earthquake and volcanoes were concentrated in specific places around the boundaries of the moving plate. Second है matching of coast. Sahil match in the shape between east coast of the South Africa and west coast of Africa. Both are once part the single continent, including fossil fuel remains same है। सबूत कुछ को एक कोस्ट था east coast of South Africa and west coast of Africa. अब एक यहाँ है एक वहां है, लेकिन मिलियन ईयर पहले ये साथ मिले हुए थे। इस बात का हमें यकीन कैसे है? जब हमने उन साइल्स की कंपोजिशन देखी, उनके फॉसिल फ्यूल देखे, उनके Minerals देखे, तो वो ऑलमोस्ट सेम थे। हमें यकीन आ गया कई सौ साल पहले ही थे जी। इस तरह के एविडेंस से लगा कि हाँ, अर्थ प्लेट्स वाकई हैं, टेक्टोनिक प्लेट्स वाकई हैं और वो मूव करें। अब composition of the earth, minerals में क्या क्या है composition. Earth is made of more than 100 elements, but following elements are very important. Oxygen 46.5% है, सिलिकॉन 27.72% है, आयरन 5.01% है, कैल्शियम 3.63% है, एल्यूमिनियम 8.13, sodium 2.85, potassium 2.62, magnesium 2.09 और अदर्स 1.41% एलिमेंट्स हैं जिससे अर्थ बनी हुई है। मेजर 8 एलिमेंट्स। रॉक को डिस्कस करते हैं। The earth crust is formed by mineral materials called rocks. The rocks which form structure of our lithosphere are grouped into three major categories. Igneous rocks. Igneous rocks are formed by solidification of molten magma from interior earth. Rock को तीन तरह से डिवाइड करते हैं। सबसे पहले इग्निशियस रॉक। इग्निशियस का देखें नाम ही ज़ाहिर हो रहा है बर्निंग से। जो नीचे वाला लावा है ना वो बाहर आ जाता है, बाहर आके जो रॉक बन जाता है उसे इग्निशियस रॉक कहते हैं। 95% of earth crust is made of igneous rock. These are primary rocks because all other form of rocks originate from them. Types major इसकी थ्री टाइप्स हैं। फर्स्ट ग्रेनाइट है, मेजर कॉन्टिनेंटल Rocks हैं, कॉन्टिनेंट के मेजर Rocks यही हैं। basalt है, फाउंड इन ओशन बीच, जो ओशन बीच बेड्स पे पाए जाते हैं वो ये वाले हैं। volcanic Rocks कौन से हैं? Found by solidification of molten lava ejected by volcanoes. Second है Sedimentary rocks. अब स्टोरी होते जो इग्निशियस Rocks थे वो बाहर आ गए, अब वो समंदर में चले गए, वो ऐसी जगह में चले गए जहाँ पानी है। पानी में वो पड़े रहेंगे, पानी में जब पड़े रहेंगे पानी के साथ जो Minerals होते हैं वो इसके साथ सेडिमेंट हो जाएंगे, इनके जो Minerals होंगे आके इसके साथ जुड़ जाएंगे, एलिमेंट्स होंगे इसके साथ आके जुड़ जाएंगे। अब जो इग्निशियस रॉक है वो Sedimentary rocks में चेंज हो चुका है। जैसे मैंने कहा था तमाम जो Rocks प्रोड्यूस हो रही हैं वो इग्निशियस Rocks से प्रोड्यूस हो रही हैं। These rocks are made when igneous rock gets sedimented deposit of the ocean beds. Second है rocks formed through deposition and solidification of sediment transported by water and ice mostly. इन ये जो चीजें rocks को minerals देती हैं। Comprises only 5% of earth crust but covers 75% of total land surface. तकरीबन जैसे 5% है लेकिन अर्थ का 75% कवर करते हैं। किस तरह से? crust पे है ना, crust के सरफेस पे जो मोस्टली हैं वो सेडिमेंट Rocks हैं, तो ये फैली हुई हैं, नीचे नहीं है।
They are formed into horizontal layers called strata and take millions of years to harden the rock. इनको स्ट्रेटा कहते हैं, ये ऊपर लेयर्स में होते हैं। देखें आपके जो crust है, crust में ये तरतीब में पड़े हुए हैं ना, लेयर्स में पड़े हुए हैं, स्ट्रेटा कहते हैं। एग्जाम्पल क्या है? जिप्सम, चाक, लाइमस्टोन, ये सारे Rocks हैं जो हम यूज करते हैं। थर्ड है metamorphic rocks. These rocks are originally either igneous or sedimentary rocks in the nature. They are made due to pressure, intense temperature or action of water and chemical activity. इनमें से किसी तरीके से बन जाते हैं। एग्जाम्पल क्या है? Slate, quartz, engineers. Minerals को समझ लेते हैं। देखिए आप पत्थर पहनते हैं, यकूत, अकीक, मरजान, आपको ये बहुत प्यारे लगते हैं। उनकी वजह यह है कि इनके केमिकल कंपोजिशन और दूसरे इनकी इंटरनल क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर यानी कि प्रॉपर स्ट्रक्चर होती है। ये Minerals हैं, आइए समझते हैं। Definition of mineral is an element or chemical compound that is naturally crystalline. Crystalline का मतलब उनकी इंटरनल प्रॉपर स्ट्रक्चर होती है। That have been formed as result of geological process, जो अर्थ में प्रोसेस हो रहे हैं उनकी वजह से। मिनरल किसे कहेंगे? मिनरल की रिक्वायरमेंट क्या है? To meet the definition of mineral used by most geologists, a substance meet five characteristics. First है नेचुरली अकरिंग हो। अब जो चाइना हम देखें, असल मुल्तान में एक अकीक बिका था आज से 2 साल पहले 2019 में, जिसकी कीमत 19 लाख थी, हालांकि हमें शॉप में 2-2 3-3 हज़ार का मिल जाता है। हुआ यह है कि जब मुसलमानों में ट्रेंड अकीक का, पत्थरों का ज़्यादा बना था, तो चाइना ने एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री लगा दी थी पत्थरों की, इन Minerals के। हम डिस्टिंग्विश ही नहीं कर सकते क्या ओरिजिनल है क्या फेक है। तो पहली कंडीशन है Minerals की, नेचुरली अकरिंग हो, सेकंड हो इनऑर्गेनिक हो, सिंथेसाइज ना हो यानी कि सॉलिड हो, फोर्थ है डेफिनेट केमिकल कंपोजिशन हो, फिफ्थ है ऑर्डर्ड इंटरनल स्ट्रक्चर हो, खूबसूरत हो अंदर से। फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ Minerals क्या होती हैं? A mineral can be identified by several physical properties, some of them are most easily identified and other may use X-ray technique. अब देखिए, अब जो पत्थरों के एक्सपर्ट होते हैं ना इन Minerals के, वो देख के कहते हैं हाँ भाई ये याकूत है, ये मरजान है, ये फलां है, ये फलां है, फलां है। लेकिन कुछ ऐसे पत्थर होते हैं जिनको समझने के लिए हमें एक्सरे डिफ्रैक्शन यूज करनी पड़ते हैं। तो क्या आपको समझ आ रहा है, कुछ इजीली आइडेंटिफाइड हो जाते हैं, कुछ इजीली आइडेंटिफाइड नहीं होते। अब इनकी कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज हैं वो डिस्कस करते हैं। क्रिस्टल स्ट्रक्चर एंड हैबिटेट किस तरह से है, उनकी हार्डनेस क्या है, फ्लोरेंस क्या है। फ्लोरेंस कहते हैं जब इन पर अगर हम अल्ट्रावायलेट रेडिएशन पास कराएंगे तो इनका बिहेवियर क्या होगा। रेडियो एक्टिविटी क्या है, क्या रेडियो एक्टिव है, रेडियो टेनिसिटी क्या है, कुछ पत्थर होते हैं ना, उन्हें क्या करते हैं, वो रगड़ते हैं। रगड़ने से क्या कहते हैं, अगर उन पर रगड़ आ जाए तो कहते हैं फलां पत्थर है, अगर रगड़ना आए, रगड़े ना तो कहते हैं फलां पत्थर। डेंसिटी से कहते हैं। पीजो इलेक्ट्रिक इनमें अफेक्ट है कि नहीं? पीजो इलेक्ट्रिक कहते हैं किस चीज़ को दबाए ना वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है, क्या इन्हें प्रेस करने से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं। अब Minerals की क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। केमिकल कंपोजिशन के बेस पे इन्हें डिफरेंट पॉइंट्स में डिवाइड किया गया है। कुछ सिलिकेट क्लास होते हैं, कुछ कार्बोनेट क्लास, कुछ sulphate class, halide class, organic class, oxide class, phosphate class, sulphide class और एलिमेंट क्लास। इस तरह इन्हें क्लासीफाई किया गया है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम एटमॉस्फेरिक पोल्यूशन यानी कि Air pollution को भी डिस्कस करने लगे हैं। एट the end लिखूंगा, अगर आप CSS PMS के स्टूडेंट्स हैं और डिफरेंट अकेडमीज की हेल्प से सपोर्ट नहीं कर सकते तो सिंपल हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में आपको बहुत आसानी होगी। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।